हेलो दोस्तों, आज अगेन हम लाते हैं यहाँ पर Bajaj Hindusthan Sugar Ltd से रिलेटेड। अभी कुछ दिन पहले ही शुगर रिलेटेड से वीडियो बनाई थी और मैंने आपको यहाँ पर बताया भी था कि क्यों मुझे यहाँ पर ये शुगर इंडस्ट्री में ये, आ, कौन सा अच्छा स्टॉक्स है, और मैंने बताया था कि मैं आपके लिए एक शेयर से रिलेटेड बातें करूंगा Bajaj Hindusthan Sugar से रिलेटेड, और आज उसी का दिन है, आज मैं वो ही यहाँ पर बातें करने वाला हूँ। बट उससे पहले यहाँ पर क्या हमने बजाज हिंदुस्तान में कभी पोजीशन बनाई थी? ओके, Bajaj Hindusthan Sugar से रिलेटेड हमने यहाँ पर कभी यहाँ पर शेयर लिया था, उस चीज को भी एक बार देख लेते हैं तो आपको पता चलेगा कि एक साल पहले, ठीक है, एक साल पहले मैंने 36% का यहाँ पर टारगेट दिया था। उस टाइम हमने यहाँ पर ये पर्टिकुलर शेयर को बाई किया था और सही प्रॉफिट यहाँ पर लेके हम यहाँ पर निकले भी थे। तो वो ही यहाँ पर अगर मैं देखूं तो यहाँ पर, अ, लगभग लगभग इ-, इसी की बात हो रही है, ठीक है, इस टाइम की बात हो रही है। ये शेयर में उस टाइम एक अच्छा खासा पंप अप होता हुआ नजर आ रहा था, तो हमने यहाँ पर बाई भी किया था और सही टाइम पे हम एग्जिट भी किया था। उसके बाद शेयर आप देखोगे तो ये दोबारा आठ रुपए की तक आता हुआ दिखाई दिया था और आज दोबारा वो टाइम आता हुआ नजर आ रहा है जहां पर शेयर में एक दोबारा पंख लगते हुए नजर आ सकते हैं। पंख लगना इन द सेंस कि शेयर अच्छा खासा अप्रिशिएट होता हुआ नजर आ सकता है, जो कि आज मैं यहाँ पर चार्ट पे भी आपको दिखाऊंगा, एज वेल एज यहाँ पर हम बात करेंगे, यहाँ पर, अ, ये पर हमारी वीडियोस में ये पूरा फंडामेंटल एनालिसिस भी करते हुए नजर आएंगे कि शेयर को बताने के पीछे का रीजन क्या है। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि चीजें सीखने को मिले। सीखोगे तो आगे बढ़ोगे और आगे बढ़ोगे तो निखरोगे और निखरोगे तो पैसा अपने आप आ-, आता जाएगा। तो पैसे के पीछे नहीं भागना, नॉलेज के पीछे भागना। तो चीजों को यहाँ पर सीख लीजिए। ओके, सीखने का तरीका वीडियोस देखिए, प्लेलिस्ट को देखिए, लाइक करें, कमेंट करें। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन है नहीं। एज वेल एज इन नंबरों को आप नोट करके रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है। हमारा नंबर है double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, जो कि यहाँ पर अगर आप कॉन्टैक्ट करते हो तो आप कोर्स कर सकते हो हमारे साथ, basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, किस तरीके से स्टॉक्स भागते हैं, कब भागते हैं, कब गिरते हैं, वो सब चीज यहाँ पर चार्ट पे आपको बताऊंगा। ओके, आपको यहाँ पर देख के पता चलेगा कि शायद ये कोर्स आप बहुत पहले कर लेते तो यहाँ पर आपका रिटर्न अलग ही होता। तो 17,500 का कोर्स है, 17,500 का, 3 मंथ्स की practical learning, strategy use in stock market, online note, सब कुछ दिया जाएगा। और इस कोर्स को करने के बाद बिलीव मी, बिलीव मी कि यहाँ पर आपको कोई आ, आ, किसी मार्केट में जाइएगा, ओके, प्रॉफिट हमेशा ही होता हुआ नजर आएगा। इन्वेस्टिंग करिएगा, ट्रेडिंग करिएगा, स्विंग करिएगा, जो करोगे कर, कर सकते हो इसमें। इसके अलावा WhatsApp group है जहां पर आप 1200 रुपये पे करके इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके हमारे ग्रुप में ऐड हो सकते हैं, जहां पर मैं अपनी रिसर्च के स्टॉक्स वहां पर पोस्ट करता हूं, जहां पर शेयर भागते हुए नजर आते हैं, हर बार दिखाता भी हूं, ठीक है। और इसके अलावा अगर किसी को हमारे साथ काम करना है, प्रीमियम मेंबर्स बनना है, तो यहाँ पर इन नंबरों पे कॉन्टेक्ट करें। ओके, साथ में मिलके काम करेंगे, आपका ही पैसा बढ़ता हुआ नजर आएगा। ओके, और अच्छा खासा हम साथ में मिलके आगे बढ़ सकते हैं। तो आइए आगे बढ़ते, यहाँ बढ़ते हैं। तो Bajaj Hindusthan Sugar की बात करूं तो जैसे कि बजाज, पहली बात तो बजाज ग्रुप का ही है, और यहाँ पर आप देखेंगे ये कंपनी इन 1931 में बनती हुई नजर आई थी। ओके, और हिंदुस्तान शुगर मिल्स के नाम से इसे यहाँ पर जाना भी जाता है। कंपनी यहाँ पर शुगर भी बनाती है, अल्कोहल भी बनाती है, एथेनॉल भी यहाँ पर बनाती है, और तीनों चीजें यहाँ पर, और पावर जनरेशन में भी, और तीनों चारों चीजें यहाँ पर इंडिया में तो काफी सारी प्रचलित है। यहाँ पर आप देखिए शुगर से 76%, पावर से 13%, डिस्टिलरी जिसे यहाँ पर हम अल्कोहल भी कहते हैं वहां से लगभग 11%। तो इस तरीके का अच्छा खासा रेवेन्यू यहाँ पर आता हुआ दिखाई देता है। एक बार आप चाहो तो यहाँ पर देख लीजिए, Bajaj Asia's number one sugar company है। ओके, यहाँ पर अच्छा खासा ये कंपनी काम करती है और वर्ल्ड की लगभग नंबर चार की इंटीग्रेटेड शुगर कंपनी आप में इस पर्टिकुलर कंपनी का नाम आता हुआ दिखाई देता है। प्रोडक्ट देख सकते हैं, बाई प्रोडक्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी किस किस प्रोडक्ट में एक पर काम करती है, किस तरीके से काम करती है, इनका कहाँ कहाँ पर प्रेजेंस है, सब चीज आपको यहाँ पर पूरा का पूरा समझ में आता हुआ दिखाई देगा। तो एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट करके पढ़ लीजिएगा, तो पढ़ोगे तो अच्छा ही रहेगा आपके लिए। अब आते हैं फाइनेंशियल्स पे, तो देखिए स्मॉल कैप कंपनी है, दो हजार सत्तर करोड़ रुपए के two thousand six nine six ninety six nine sixty nine crore rupees की यहाँ पर कंपनी है। आर ओ सी आर ओ ई कुछ खास नहीं है। ओके, लॉन्ग टर्म का हमारा विजन भी नहीं है। डेट की बात करें तो 97% का डेट है और लगभग जितने भी शेयर प्रमोटर्स के पास है सारे के सारे प्लेस कर रखे हैं। ठीक है, तो कहीं ना कहीं कहाँ क्या नजर आता है कि नेगेटिव यहाँ पर इनकी जो फाइनेंशियल्स की शुरुआत है वही नेगेटिव होती हुई नजर आई है। बट यहाँ देखिए बुक वैल्यू है 34 की, तो 16 से 34 गया तो आपके पैसे सबसे पहले तो डबल हो गए। ठीक है, यहाँ पर सीधे डबल से मोर देन डबल के यहाँ पर रिटर्न सबसे पहले यहाँ समझिए। ठीक है, जो मैं अभी चार्ट पे भी दिखाऊंगा आपको। हाई की बात करते तो यहाँ पर ट्वेंटी रुपीज का फिफ्टी टू वीक हाई है, यहाँ से यहाँ पर गया तो लगभग लगभग आपके यहाँ पर अच्छे खासे पैसे यहाँ पर बन गए बीस तीस परसेंट के। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें, कभी ये शेयर यहाँ पर आप देखोगे तो लगभग पाँच सौ रुपए का शेयर हुआ करता था, उसके बाद गिरावट हुई और एक कंसोलिडेशन यहाँ पर देखिए कितने सालों का कंसोलिडेशन है, लगभग लगभग बारह तेरह साल का कंसोलिडेशन है। और इस कंसोलिडेशन से जब चीजें निकलती है स्टेज फोर थ्री और इसके बाद स्टेज वन और स्टेज वन के बाद टू जब शुरू होती है तो रिटर्न बनते हैं बेहतरीन। ठीक है, तगड़े रिटर्न बनते हैं और ऐसी ही कंपनी में स्मॉल कैप माइक्रो कैप में रिटर्न बनेंगे, इस चीज को याद रखिएगा। ओके, अभी तक हमने यहाँ पर नेगेटिव चीजें देखी थी, ठीक है, अब हम यहाँ पर पॉजिटिव चीजें देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए कंपनी हाईएस्ट एवर, सबसे पहले तो कंपनी के रेवेन्यू है। ठीक है, कंपनी का 225 करोड़ रुपीस का हाईएस्ट एवर ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, पिछले 12 क्वार्टर में ऐसा यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट नहीं आया। इसके अलावा मार्जिन 11% का मार्जिन है, क्वार्टरली ईयरली दोनों बेसिस पे अच्छा खासा, और आने वाले 2-3 क्वार्टर मुझे लगता है और अच्छा परफॉर्म करेगा। नेट प्रॉफिट की बात करें 131 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट है, जो कंपनी हमेशा या तो बीच बीच में घाटा करती रहती है, बट स्टिल हाईएस्ट एवर यहाँ पर नेट प्रॉफिट। यहाँ पर देखिए कंपनी यहाँ पर अच्छे खासे ईपीएस पे काम कर रही है, तो यहाँ पर पॉजिटिविटी दिखाई दी। दूसरी पॉजिटिविटी यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर देखिए कंपनी यहाँ पर फ्लैट कारोबार कर रही थी, बट यहाँ पर पिछले कुछ सालों से ओके अच्छा खासा कारोबार करती हुई नजर आ रही है। अभी भी रिटर्न आप देखोगे तो नेगेटिव ही आपको दिखाई दे रहे हैं ईयरली बेसिस पे, बट जिस तरीके से क्वार्टरली बेसिस यहाँ पर सुधरता हुआ नजर आ रहा है तो शायद आगे यहाँ पर सुधरता हुआ नजर आ सकता है। और कंपनी देखिए किस में काम कर रही है, एथेनॉल में, एथेनॉल का काम यहाँ पर बहुत तगड़े तरीके से हो रहा है, ठीक है। पेट्रोल पंप पे एथेनॉल के अलग अलग प्लांट भी यहाँ पर पेट्रोल पंप पे भी आपको दिखाई देंगे बहुत जल्दी, ठीक है। उसकी मशीनें लगती हुई नजर आ रही है, आप पेट्रोल पंप पे कभी जाना देखना तो आपको समझ में आएगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर हो रहा है बहुत ज्यादा अपग्रेडेशन, ठीक है। शुगर यहाँ पर बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट भी हो रहा है, तो यहाँ पर ये कंपनी परफॉर्म करेंगी और बेहतरीन परफॉर्म करेगी, बिलीव मी। और यहाँ पर बात करें कंपनी की तो ईयरली बेसिस पे अभी तो मैं यहाँ पर कुछ COMMENT नहीं कर रहा, बट जिस तरीके से यहाँ पर नंबर्स आ रहे हैं, ठीक है, अब नंबर आना शुरू हुए। देखिए यहाँ पर पहले इतना घाटा था, फिर ये कम हुआ और अब सीधे प्रॉफिट। तो ये सब चीज पॉजिटिव दिखा रही है मुझे। तो रिजर्व्स की बात करें तो यहाँ देखिए 4300 करोड़ रुपीस के आसपास के यहाँ पर क्या है, रिजर्व्स है। बोरोइंग भी है कंपनी के पास, 4300 करोड़ के आसपास की बोरोइंग भी है, ओके। और यहाँ पर आप देखेंगे इन, इन, इन्वेस्टमेंट तो लगभग कंपनी का 4480 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है, 5 करोड़ रुपए वर्किंग प्रोग्रेस में खर्च कर रखे हैं। और कैश की बात करें तो कंपनी के पास 23 करोड़ रुपीस का कैश भी है। और सबसे अच्छी बात क्या है कि पॉजिटिव कैश फ्लो, याद रखिए जिस कंपनी का पॉजिटिव कैश फ्लो होता है ना, वो कंपनी यहाँ पर कभी धोखा नहीं खाती। हो सकता है नीचे ऊपर हो, बट धीरे धीरे यहाँ पर जब काम करना शुरू करती है तो अच्छा खासा काम होता हुआ नजर आता है, शेयर प्राइस भी अप्रिशिएट करता है। प्रमोटर्स यहाँ पर देखिए पूरे के पूरे शेयर बेशक से यहाँ पर प्लेस कर रखे हैं, बट यहाँ पर आप देखोगे तो 15% से 25% की यहाँ पर होते हुए नजर आए हैं। एफ आईज देखिए अपनी हिस्सेदारी यहाँ पर इन्होंने बढ़ाई है एफ आईज ने, ओके। डी आईज की बात करें, डी आईज की हिस्सेदारी यहाँ पर कम होती हुई नजर आई है, ठीक है, 15% है। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास शेयर यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, बट कुछ लोगों ने यहाँ पर अच्छी खासी होल्डिंग, अच्छी खासी तो नहीं बट नॉर्मल यहाँ पर होल्डिंग लेके यहाँ पर रख रखी है। क्या यहाँ पर कुछ लास्ट ट्रेड हुआ है, तो लास्ट ट्रेड ऐसा कुछ यहाँ पर है नहीं। अब बात करते हैं सीधे यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड, बट उससे पहले रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन, वीडियोस को देखिए, सीखिए, ओके, कोर्स को ज्वाइन करिए और अच्छे से सीखना है, क्योंकि वीडियोस में बहुत सारी चीज़ें होती है जो हम बता नहीं पाते। कोर्स में एक एक चीज़ को यहाँ पर अच्छे से एलोबरेट करते हैं। तो इन नंबरों पर यहाँ पर सेव कर लीजिए, कोर्स की डिटेल्स ले लीजिए, WhatsApp group का हिस्सा बन जाइए ताकि यहाँ पर आपको चीज़ें समझ में आए। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पर देखिए ये शेयर ट्वेंटी फोर तक यहाँ पर भागा था, सोलह रुपए पे यहाँ पर चल रहा है। तो यहाँ पर कुछ ऐसा एक्शन होता हुआ नजर आ रहा है जो कि अभी कभी क्लास लोगे तो मैं आपको बताऊंगा, बट यहाँ पर एक छोटा सा रिस्क अगर आप लेते हो, और कितने रुपए का रिस्क लेते हो, ठीक है, अगर आप यहाँ पर केवल और केवल सत्तर पैसे से लेके एक रुपए का अगर रिस्क लेते हो तो यहाँ पर ये शेयर में कितनी काबिलियत है वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे ये शेयर यहाँ पर सत्रह रुपए के ऊपर चलना शुरू किया, सबसे पहले टारगेट है उन्नीस रुपए नब्बे पैसे के, ठीक है। जैसे ही यहाँ से क्रॉस किया तो उसके दूसरे टारगेट है चौबीस रुपए के, जैसे ही चाल, चालू हुआ तो चौबीस रुपए साठ पैसे के यहाँ पर टारगेट है। और यहाँ पर याद रखिए, मैं आपको फिर बार बार बता रहा हूँ कि ये पॉइंट जैसे ही इसने क्रॉस किया, ठीक है, ये वाला जो चौबीस पच्चीस रुपए का लेवल है, तो इसके टारगेट होंगे सीधे इकतीस रुपए, जो कि इसकी बुक वैल्यू भी है चौंतीस रुपए के आसपास। और यहाँ से जैसे ही ये थर्टी का लेवल क्रॉस करेगा, जो कि मुझे लगता है कि शायद आने वाले टाइम में ये करता हुआ नजर आएगा, यहाँ पर शेयर कहाँ जाएगा, शेयर सीधे सीधे पाँच सौ रुपये पे जाता हुआ नजर आएगा। और पाँच सौ रुपये पे जाने के लिए इसे कितना टाइम चाहिए, आप लोग यहाँ पर सोच के देखिए कितना टाइम चाहिए पाँच सौ रुपये पे जाने के लिए।
ओके, मुझे नहीं लगता एक साल से ज्यादा का टाइम चाहिए। चौंतीस सौ परसेंट के रिटर्न है। ओके, यहाँ पर भी एक बार तेरह अक्टूबर 2003 को शेयर चलना शुरू हुआ था, ठीक है, दिसंबर 2003 मान लीजिए या 2004 की यहाँ पर शुरुआत मान लीजिए, और टॉप देखिए कहाँ बनाया, टॉप बनाया 2006 में। तो लगभग तीन साल में इस पर्टिकुलर शेयर ने, ठीक है, यहाँ पर पीक लगभग चौंतीस सौ परसेंट के रिटर्न दिए थे। तो ये रिटर्न दोबारा मिल सकते हैं, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ पर चीजें ऐसी ही चलती है। ओके, और जब यहाँ पर कंसोलिडेशन से चीजें निकलती है ना लंबे, वो भी तो शेयर भागते हुए नजर आते हैं। बस इसके दो तीन क्वार्टर अच्छे आ जाए, ठीक है, दो तीन क्वार्टर अच्छे आ जाए और एक आध साल कंपनी परफॉर्म कर दे, परफॉर्म करके दिखा दे, नेगेटिव की जगह पॉजिटिव और अच्छे खासे रिजल्ट आ जाए, शेयर यहाँ पर शूट होता हुआ नजर आएगा। Nobody can stop that particular stocks at that moment, ठीक है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। ओके, और वीडियो अच्छी लगे लाइक COMMENT SHARE करिएगा, चैनल को SUBSCRIBE करिएगा, बेल आइकन को हिट, नंबरों को नोट करिए, WhatsApp group का हिस्सा बनिए। ऐसे ही बहुत सारे शेयर हमारी वॉच लिस्ट में रखे हुए हैं, ओके, जो कि यहाँ पर डेली भाग रहे हैं, ठीक है, डेली अच्छे खासे रिटर्न दे रहे हैं। आप, आपको अगर वो चाहिए और आप अच्छा पैसा कमाना चाहते हैं तो कॉन्टेक्ट करें। So thank you so much, God bless.